दोस्तों, यदि आपको लोन की ज़रूरत है तो आप लोग घर बैठे आधार कार्ड और PAN कार्ड के माध्यम से आसानी से लोन ले सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको हम navi app के माध्यम से लोन लेने के लिए live proof के साथ दिखाने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा।
दोस्तों, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप लोग क्लिक करके navi app को इंस्टॉल कर लेंगे। हमने इंस्टॉल कर लिया है, चलिए ओपन पर क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर एस्केप पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है कैश लोन, और यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया है कि आप लोग navi app के माध्यम से 20 लाख रुपए तक लोन ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर और भी ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हैं हेल्थ इंश्योरेंस है, तो आप लोग यहाँ पर navi app से हेल्थ इंश्योरेंस भी ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर होम लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें कि आपको 5 करोड़ तक होम लोन मिल सकता है। अब यहाँ पर navi app के माध्यम से लोन लेने के लिए यहाँ पर देखिए ऊपर में ही लिखा है गेट अप टू 20 लाख इंस्टेंटली। आप यहाँ पर अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए मोबाइल नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिलअप करेंगे। चलिए फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यह ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। अब यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि यदि आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको 2 मिनट के अंदर लोन अप्रूवल हो जाएगा और आपके bank account में लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा। यहाँ पर जो स्टेप होगा, सबसे पहला यहाँ पर है बेसिक डिटेल, जिसमें कि अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और PAN नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद दूसरा यहाँ पर होगा एम्प्लॉयमेंट टाइप, मंथली इनकम। इसके बाद यहाँ पर आपको लोन ऑफर दिखाया जाएगा। लोन ऑफर दिखाने के बाद आप अपना बैंक डिटेल फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको केवाईसी कंप्लीट करना होगा। उसके बाद आपके bank account में लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको परमिशन देना होगा, तो आप यहाँ से अलाउ कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए बेसिक डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। सबसे पहला यहाँ पर है फुल नेम, तो आप इस बॉक्स में अपना पूरा पूरा नाम फिलअप करेंगे। ध्यान रहे कि आप यहाँ पर जो भी आपका PAN कार्ड पर नाम लिखा हुआ है वही नाम आपको यहाँ पर फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर है डेट ऑफ बर्थ, तो आप यहाँ पे अपना date of birth fill up करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है PAN नंबर, तो आप यहाँ पर इस बॉक्स में अपना PAN नंबर फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए वर्क डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है, यानी कि आप क्या काम करते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर है एम्प्लॉयमेंट टाइप, तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। यदि आप सैलरी पर्सन है तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे। यदि आपका खुद का जॉब है तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट करेंगे। लेकिन यदि आप दूसरा कोई काम करते हैं तो आप यहाँ पर अदर को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है मंथली इनकम, तो आप यहाँ पर इस बॉक्स में अपना मंथली इनकम फिलअप करेंगे, यानी कि आप महीने में कितना रुपए कमा लेते हैं। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं।
ध्यान रखें कि आप यहाँ पर मंथली इनकम में ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट फिलअप करेंगे, इससे आपको यहाँ पर लोन मिलने में आसानी होगा। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको परमिशन देना होगा तो आप ओके पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको एसएमएस का परमिशन देना होगा, कॉन्टैक्ट का परमिशन देना होगा, लोकेशन का परमिशन देना होगा और डिवाइस का परमिशन देना होगा। चलिए इसके बाद आप यहाँ से एग्री पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ से अलाउ कर देंगे, अलाउ कर दीजिए। अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे जब तक यह वेरीफाई होता है। तो आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एसएमएस डाटा को एनालाइज किया जा रहा है। इसके बाद यहाँ पर डिवाइस डाटा, इसके बाद यहाँ पर कॉन्टैक्ट डाटा, इसके बाद यहाँ पर क्रेडिट हिस्ट्री को चेक किया जा रहा है, यानी कि सिविल स्कोर। अब यहाँ पर आपका बेस्ट ऑफर शो किया जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं जब तक यह आगे का प्रोसेस होता है। अब यहाँ पर देखिए आ गया है वेरीफाई बैंक डिटेल्स। अब यहाँ पर आपका बैंक डिटेल को वेरीफाई किया जाएगा। तो यहाँ पर है सर्च योर बैंक, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए जो भी बैंक में आपका अकाउंट है। जैसे कि हमारा एचडीएफसी बैंक में अकाउंट है तो हम यहाँ पर एचडीएफसी को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन शो कर रहा है। सबसे पहला यहाँ पर है यूज नेट बैंकिंग, इसके बाद यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है वाया ओटीपी। तो आप यहाँ पर दो तरीका से bank account डिटेल को वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर वाया ओटीपी को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके bank account को वेरीफाई किया जा रहा है तो थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया होगा तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपका bank account नंबर शो करेगा। इसके बाद आप लिंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर फिर से ओटीपी आया होगा तो आप यहाँ पर ओटीपी फिलअप करेंगे। इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर अप्रूव पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए फिर से वेरीफाई किया जा रहा है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है जब तक यह आगे का प्रोसेस होता है। अब यहाँ पर देखिए जो भी आप लोन अमाउंट के लिए एलिजिबल होंगे यहाँ पर शो करता है। जैसे कि मुझे यहाँ पर तीस हजार रुपए का लोन दिया जा रहा है, यहाँ पर शो कर रहा है। इसके अलावा नीचे में देखिए आपको लोन डिटेल शो करता है। जैसे कि यहाँ पर छह मंथ के टेन्योर पर पाँच हजार तीन सौ छप्पन रुपए ई एम आई पे करना होगा और यह ई एम आई आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक काटा जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट शो कर रहा है। साथ ही नीचे में देखिए लिखा है जीरो परसेंट प्रोसेसिंग फी, यानी कि आपको यहाँ पर कोई भी प्रोसेसिंग फी नहीं लगेगा। साथ ही आपने जो भी लोन अमाउंट लिया है, यदि आप इस लोन को टाइम से पहले पे कर देते हैं, यानी कि आप लोन को क्लोज करना चाहते हैं, तो आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर है सेलेक्ट लोन अमाउंट, तो आप यहाँ पर अपनी मर्जी से लोन अमाउंट को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। आप यहाँ पर मिनिमम दस हज़ार रुपये तक लोन ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है चूज ईएमआई प्लान, तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट सिक्स मंथ सेलेक्ट किया हुआ है। यदि आप ईएमआई प्लान को चेंज करना चाहते हैं, ईएमआई प्लान को कम या फिर ज़्यादा करना चाहते हैं, तो आप कस्टम को सेलेक्ट करके ईएमआई प्लान को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है लोन अमाउंट तीस हज़ार, साथ ही यहाँ पर है प्रोसेसिंग फी जीरो, यानी कि हमारे अकाउंट में यह तीस हज़ार रुपये पूरा का पूरा ट्रांसफर किया जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर गेट लोन इन टू मिनट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए बैंक डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर सर्च योर बैंक पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए जो भी बैंक में आपका अकाउंट है। इसके बाद यहाँ पर है आईएफएससी कोड, जो भी बैंक आपने सेलेक्ट किया है उस बैंक के ब्रांच का आईएफएससी कोड आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है अकाउंट नंबर, तो आप यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपके bank account को वेरीफाई किया जा रहा है, तो आपके bank account में एक रुपये सेंड किया जाएगा। तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है जब तक यह वेरीफाई किया जाता है। अब यहाँ पर देखिए ऑटो पे सेटअप करने के लिए आ गया है। तो यहाँ पर ऑटो पे का क्या मतलब है, तो जो भी आपका ईएमआई होता है वह ईएमआई आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक हर एक महीने काटा जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर सेटअप ऑटो पे पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए नेट बैंकिंग में लॉगिन करने के लिए आ गया है। तो जो भी आपके नेट बैंकिंग का यूजर आईडी है, आप यहाँ पर यूजर आईडी और लॉगिन पासवर्ड फिलअप करके लॉगिन कर लेंगे। अब आपके bank account के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप यहाँ पर ओटीपी फिलअप करके सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर सेल्फी पर क्लिक करेंगे और आप अपना फोटो अपलोड करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब जो भी आपका एड्रेस है यहाँ पर वह एड्रेस शो करता है। इसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ईमेल आईडी फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पे अपना ईमेल आईडी फिलअप करेंगे। इसके बाद गेट कैश पर क्लिक करेंगे। अब आपके bank account में लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा, तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं बैंक की तरफ से मैसेज आ गया है, हमने जो यहाँ पर तीस हजार रुपये लोन लिया है वह हमारे bank account में ट्रांसफर कर दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं navi लिखा हुआ है, यानी कि हमने navi app के माध्यम से लोन लिया है। मैंने आपको यहाँ पर live proof के साथ दिखा दिया है। इसके बाद आप यहाँ पर navi app को ओपन करेंगे तो यहाँ पर भी देख सकते हैं ऊपर में लिखा है तीस हजार ट्रांसफर सक्सेसफुली, यानी कि हमारे bank account में यह लोन ट्रांसफर कर दिया गया है। आप गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए लोन डिटेल्स शो करता है। हमने जो यहाँ पर तीस हजार रुपए का लोन लिया है और उसका जो ईएमआई है पाँच हजार तीन सौ छप्पन रुपए यहाँ पर शो कर रहा है। यदि आप इस ईएमआई को टाइम से पहले पेमेंट करना चाहते हैं तो पे नाउ पे क्लिक करके पे कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जानकारी के लिए बता दूं कि navi app के माध्यम से लोन मिलना आपके सिबिल स्कोर पर डिपेंड करता है। यदि आपका सिबिल स्कोर कम है तो फिर आपको लोन नहीं मिलेगा, या फिर आपने पहले से किसी भी ऐप के माध्यम से लोन लिया है या फिर आपने किसी भी बैंक से लोन लिया है और उसका ईएमआई चालू है तो फिर आपको यहाँ पर navi app के माध्यम से लोन नहीं मिलेगा।
तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग navi app से आसानी से लोन ले सकते हैं। मैंने आपको live proof के साथ दिखा दिया है। यदि आपके मन में कोई भी सवाल लगता है तो आप लोग कमेंट करना मत भूलिएगा, आपके कमेंट का जवाब हम जरूर देंगे। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिए, साथ ही चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन में ऑल जरूर कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।